दोस्तों, कैसे इस Film ने actor jitendra के डूबते करियर को बचाया था? दरअसल 1960 से 1990 तक jitendra जी ने हर साल कई फ़िल्में की थी। कई बार तो एक साल में उनकी आठ से दस फ़िल्में भी रिलीज़ हुई थी। 1982 में उनकी दीदार यार Film फ्लॉप होने के बाद उन्हें उस वक्त ढाई करोड़ का नुकसान हुआ था। लेकिन इसकी भरपाई उन्होंने एक तेलुगु Film के रीमेक से की थी और ये Film उनके लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित हुई थी। और ये Film 1981 में आई इस तेलुगु Film की रीमेक थी, जो उस साल की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली Film थी। ये Film का नाम हिम्मत वाला था। उस दौर में हिम्मत वाला ने पाँच करोड़ का बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन किया था। इस Film से श्रीदेवी को भी बड़ा स्टारडम मिला था। एक इंटरव्यू में jitendra जी ने कहा था, हिम्मत वाला Film से मैंने कमबैक किया था। इससे मैंने बहुत पैसा कमाया था। इतना पैसा कमाया था कि मैं अपना नुकसान भी भूल गया था। हिम्मत वाला एक ट्रीमेंडस सक्सेस थी। साथ ही जब मुझे पता चला कि इसमें श्रीदेवी के साथ मुझे काम करने का मौका मिल रहा है तो मैं बहुत खुश हुआ था। दोस्तों, दीदार यार Film की बात करें, जिससे उनको ढाई करोड़ का नुकसान हुआ था, वो Film पाँच साल से बन रही थी। हिम्मत वाला के बाद jitendra जी हर Film में श्रीदेवी के साथ काम करना चाहते थे। इसके बाद दोनों ने साथ में 16 फ़िल्मों में काम किया था, जिसमें तेरह हिट हुई थी।